बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome students, welcome to my YouTube channel. Students, आज हम class ninth mathematics Punjab board की एक्सरसाइज नंबर 3.4 उसका Question नंबर वन है। इसके हमने फर्स्ट फोर पार्ट सॉल्व कर लिए थे और आज हम क्या करेंगे, इसका जो फिफ्थ पार्ट है इसको सॉल्व करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्या है हमारे पास, Question नंबर वन था हमारे पास, use log tables to find the values of. हमने क्या करना है, लॉग टेबल्स को यूज़ करते हुए हमें जो क्वेश्चन गिवन होगा हमने उसको सॉल्व करना है। तो हमारे पास सबसे पहले क्वेश्चन कौन सा गिवन है, फाइव पार्ट में 1.23 मल्टीप्लाई हो रहा है 0.6975 से और उसके बाद बटा है यानी कि डिवाइड हो रहा है, और नीचे क्या है 0.0075 ये मल्टीप्लाई हो रहा है 1278 से। तो क्या करना है, एज़ यूजुअल हमने इसका सोल्यूशन स्टार्ट करना है। सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले लेट करना है। लेट क्या करना है, आपने इसको किसी भी लेटर के बराबर रखना है, जिसको हम वेरिएबल कहते हैं। आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं, नॉर्मली हम जो है एक्स वाई यूज़ करते हैं। तो चलिए इसमें हम एक्स रख लेते हैं। Let x is equal to, ये हमारे पास सारा क्या आ जाएगा एज it is, आपने इसको लिख देना है वन पॉइंट टू थ्री, इसको आपने मल्टीप्लाई करना है, ब्रैकेट्स में लिखना है zero point six nine seven five और उसके बाद बटा है, बटा लगा दें। उसके बाद नीचे क्या है ज़ीरो पॉइंट डबल ज़ीरो और सेवन फाइव है, ये मल्टीप्लाई हो रहा है वन टू सेवन एट से। तो ये हमारे पास फर्स्ट स्टेप आ गया। उसके बाद क्या करना है, हमने इसका लॉग लेना है दोनों साइड पे। तो क्या लिखेंगे, taking log on both sides, taking log on both sides, यानी दोनों तरफ हमने क्या लेना है, इसका लॉग लेना है, लॉगरिथम लेना है। तो हम लॉगरिथम को क्या करते हैं, शॉर्टकट लॉग लिखते हैं। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे दोनों साइड पे इसका लॉग लेना है। तो क्या लिखेंगे हम, लॉग ऑफ एक्स, इस तरफ एक्स का लॉग आ जाएगा और इस तरफ क्या होगा, हमारे पास जो टर्म है सारी ये वाली, इस पे लॉग आ जाएगा लॉग, और उसके बाद हमारे पास क्या है वन पॉइंट टू थ्री, बाकी सारा आप वैसे लिख देंगे इस फर्स्ट स्टेप में zero point six nine seven five bracket, उसके बाद डिवाइड करेंगे इसको, और नीचे क्या हमारे पास zero point double zero seven five है, ये मल्टीप्लाई हो रहा है वन टू सेवन एट से। तो ये हमारे पास लॉग अप्लाई हो गया। अब यहाँ पे क्या करना है, इसके बाद आपने यहाँ पे इस स्टेप में लॉग के रूल अप्लाई करने होते हैं, लॉग के लॉज अप्लाई करने होते हैं। उसके बाद हमने क्या करना होता है, यहाँ पे हमने लॉग के रूल अप्लाई करने होते हैं। हमारे पास बेसिकली इसके जो है फोर जो है रूल्स हैं हमारे पास। पहला पहला क्या है, अगर लॉग के अंदर दो ज़रब हो रहे हों उनको जमा करना होता है। अगर लॉग के अंदर दो टर्म जो है डिवाइड हो रही हूँ एम बटा एन, तो क्या हो जाएंगे, ये log m minus log n, यानी ये नफ़ी हो जाएंगे। तो हमारे पास यहाँ पे जो है दो रूल अप्लाई होने हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, इस पर जो है डिवीजन यानी सेकंड रूल अप्लाई करना है, क्योंकि ये डिवाइड हो रही हैं दो टर्म में, इसको आपने अलग अलग करना है। तो आप क्या लिखेंगे यहाँ पे लॉग ऑफ एक्स यहाँ पे आ जाएगा लेफ्ट साइड पे, और आपने क्या करना है, इन दोनों का लॉग अलग करना है और इनका अलग करना है। तो क्या आ जाएगा हमारे पास लॉग ऑफ one point two three और इसको मल्टीप्लाई करना है zero point six nine seven five से। ये हमारे पास ऊपर वाली टर्म आ गई। उसके बाद आपने बट्टे को माइनस में चेंज कर देना है, हमारे पास क्या आ जाएगा माइनस, और उसके बाद लॉग ऑफ क्या आ जाएगा zero point zero zero seven five और ये मल्टीप्लाई होगा हमारे पास वन टू सेवन एट से। यहाँ पे हमने क्या करनी है, ब्रैकेट लगा देनी है, क्योंकि आप जानते हैं जब माइनस हो और माइनस के बाद टर्म दो से ज़्यादा हों या दो हों तो हम क्या करते हैं, माइनस यूज़ करते हैं, क्योंकि जब माइनस का साइन अंदर जाएगा तो इनके साइन आपस में क्या होंगे, चेंज होंगे। उसके बाद मजीद आपने क्या करना है, यहाँ पे इसका फर्स्ट लॉ अप्लाई करना है। यहाँ पे क्या करना है, हमने फर्स्ट लॉ अप्लाई करना है, क्योंकि यहाँ पे लाग के अंदर दो टर्म क्या हो रही हैं, ज़रब हो रही हैं। तो ज़रब वाले हम क्या करते हैं, जमा करते होते हैं, ऐड करते होते हैं। तो आपने क्या करना है, इनको ऐड करना है। लॉग ऑफ क्या आ जाएगा वन पॉइंट टू थ्री, इसको प्लस कर देना है हमने। लॉग ऑफ क्या आ जाएगा हमारे पास, log of zero point six nine seven five, ये हमारे पास दो ऐड हो गए। उसके बाद माइनस है, माइनस वैसे लिखें। अब यहाँ पे आप क्या करेंगे, यहाँ पे लाग का ला अप्लाई करेंगे, रूल अप्लाई करेंगे, कौन सा, यहाँ पे लाग के अंदर दो टर्म ज़रब हो रही हैं, तो हमने क्या करना है, यहाँ पे इन लाग जो है अलग अलग करना है, यानी इनको आपस में ऐड कर देना है। Log of zero point zero zero seven five आ जाएगा और प्लस आ जाएगा लॉग ऑफ वन टू सेवन eight. तो यहाँ तक हमारे पास जो है ये तकरीबन जो है अलग हो चुकी हैं, लेकिन यहाँ पे अभी ये माइनस साइन रहता है, इसको हम अंदर लेके जाएंगे तो क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे पास इस तरफ जो है लॉग ऑफ एक्स चल रहा है, आप चाहें तो यहाँ भी लिख सकते हैं लॉग ऑफ एक्स, और इसको वैसे लिख दें log of one point two three plus log of zero point six nine seven five. अब जब ये माइनस अंदर जाएगा, ठीक है, ये स्टेप आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने स्टेप बाय स्टेप किया इसको ताकि आपको समझ आए कि क्यों ये माइनस हुआ है। तो जब ये माइनस अंदर जाएगा तो ये प्लस का था, ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, minus log of zero point zero zero seven five. उसके बाद जब ये माइनस अंदर जाएगा तो माइनस प्लस आपस में मल्टीप्लाई होकर क्या बन जाएगा, ये माइनस बन जाएगा, minus log of one two seven eight. तो ये हमारे पास जो है लॉग के हमने रूल अप्लाई करके इनको सबको अलग अलग कर दी है। अब क्या करना है, जब ये सारे अलग अलग हो जाएं तो आपने क्या करना है, इन पे लॉग के जो है मेथड अप्लाई करना है लॉग का, और इन वैल्यूज़ के लॉग निकालने हैं टेबल को यूज़ करते हुए। इसको स्टार्ट करते हैं। इस तरफ हमारे पास क्या रहेगा, लॉग ऑफ एक्स वैसे रहेगा, और यहाँ पे हमने निकालना है लॉग ऑफ वन पॉइंट टू थ्री। तो लॉग के हमारे पास क्या होते हैं, दो पार्ट होते हैं, एक होता है करैक्टरिस्टिक जिसको हम खासा कहते हैं उर्दू में, और दूसरा होता है मेंटिसा। हमारे पास लॉग के जो है दो पार्ट होते हैं, हमने क्या करना है, इसका लॉग निकालना है। तो इसके दो पार्ट होंगे, एक हमारे पास होता है करैक्टरिस्टिक, एक होता है मेंटिसा। तो करैक्टरिस्टिक क्या होता है, जो हमारे पास नंबर होता है लॉग के अंदर, ये है हमारे पास वन पॉइंट टू थ्री। हमने इसको जो है डेसिमल पॉइंट को ऐसी फॉर्म में लेके जाना होता है कि हमारा जो डेसिमल पॉइंट से लेफ़्ट साइड पे एक जो है नॉन ज़ीरो डिजिट होना चाहिए, यानी जो जहाँ पे नंबर हो पॉइंट से पहले वो क्या हो, एक और दस के दरमियान हो। ये हमने पढ़ा था साइंटिफिक नोटेशन में, दस से छोटा हो और एक के बराबर भी हो सकता है, एक से बड़ा, यानी ये नंबर एक और दस के दरमियान होना चाहिए, दस नहीं हो, दस से छोटा हो, नाइन तक हो सकता है, तो यहाँ पर अगर आप देखें तो हमारे पास ये पहले से ही जो है करेक्ट ऑर्डर में मौजूद है, यानी यहाँ डेसिमल फॉर्म अपनी करेक्ट पोजीशन में है, तो हमने पॉइंट को कहीं पे मूव नहीं करना। तो इसका हम क्या लिखेंगे, ज़ीरो पहले हमारे पास क्या आ जाएगा, करेक्टरिस्टिक आ जाएगा। उसके बाद क्या करना होता है, हमने इसका मेंटीसा निकालना होता है। मेंटीसा क्या होता है, हमारे पास जो नंबर होते हैं ये चार होते हैं नॉर्मली, यहाँ पे दो हैं, इनको हमने देखना होता है लॉग टेबल के अंदर, ठीक है। लॉग टेबल में कैसे देखते हैं, हमारे पास यहाँ पे तीन नंबर हैं, वन टू एंड थ्री। जो पहले दो होंगे ये बारह बनता है, इसको आपने देखना है लॉग टेबल में, जो हमारे पास लॉग टेबल का पहला पेज है यहाँ पे फर्स्ट कॉलम में, ठीक है, बारह देखना है। उसके बाद हमारे पास क्या है, बारह के आगे तीन है, ठीक है, तो हमने क्या करना है, बारह का ये नंबर और उसके बाद इसके कॉलम में क्या देखना है, हमने तीन का जो है देखना है। तो हमारे पास क्या बन जाएगा, बारह के आगे ज़ीरो एट नाइन नाइन, तो हमारे पास क्या आ गया, ये नंबर आ गया। उसके बाद फोर्थ होता है, उसमें हम डिफरेंस देखते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास फोर्थ नंबर नहीं है, इसका हमारे पास डिफरेंस नहीं होगा। सिर्फ क्या देखना है, अपने बारह के आगे तीन देखना है, वो हमारे पास क्या है, ज़ीरो एट नाइन नाइन। तो आपने क्या करना है, यहाँ पे इसका जो है हमारे पास मेंटीसा आ जाएगा, कौन सा आ जाएगा मेंटीसा, हमारे पास मेंटीसा आएगा इसका ज़ीरो एट नाइन नाइन। पहला हमारे पास क्या क्या था, करेक्टरिस्टिक, और पॉइंट के बाद हमारे पास क्या आ गया, मेंटीसा आ गया। तो हमारे पास log of one point two three क्या आ गया, zero point zero eight nine nine. उसके बाद नेक्स्ट है प्लस लिखें यहाँ पे, और आगे लॉग किसका है, zero point six nine seven five. इसमें भी दो पार्ट हैं, इसमें हमारे पास क्या आएगा, करेक्टरिस्टिक आएगा और मेंटीसा आएगा। तो इसका कैसे निकालना है करेक्टरिस्टिक, हमारे पास क्या है, नंबर कौन सा है, zero point six nine seven five हमारे पास मौजूद है number zero point six nine seven five. तो इसका जो पॉइंट है वो कहाँ पे लेके जाना है हमने, फर्स्ट नॉन जीरो डिजिट के बाद, यानी कि सिक्स के बाद यहाँ पे पॉइंट आना चाहिए। तो हम कितने स्टेप मूव करेंगे, हम जो है एक स्टेप मूव करेंगे इसको, ठीक है। अब एक स्टेप मूव किस तरफ किया है, राइट साइड पे किया है। तो राइट साइड पे जब हम मूव करते हैं पॉइंट को, हमारे पास जो करेक्टरिस्टिक होता है वो क्या होता है, नेगेटिव आता है, ठीक है, नेगेटिव आता है। आपको पहले बताया था लॉग में लेफ्ट क्या होता है, पॉजिटिव होता है, और राइट क्या होता है, नेगेटिव होता है, ठीक है। Log left positive and right negative. तो हमारे पास क्या आएगा, इसका जो करेक्टरिस्टिक है वो क्या होगा, नेगेटिव होगा। तो हम क्या लिखते हैं इसको, नेगेटिव की बजाय हम क्या लिखते हैं इसको, वन का बार लिखते हैं, क्योंकि हमारे पास जो मेंटीसा होता है पॉजिटिव होता है, यानी इसका हमारे पास क्या आ गया करेक्टरिस्टिक, वन का बार, यानी कि नेगेटिव वन आ गया। उसके बाद पॉइंट लगाते हैं। उसके बाद हमने चेक करना है इसका मेंटीसा। मेंटीसा कैसे चेक करते हैं, सिक्सटी नाइन को देखना है टेबल में, और उसके आगे फिर सेवन को और फाइव का डिफरेंस। तो देखते हैं इसको, सिक्सटी नाइन को देखना है हमने, यहाँ पे हमारे पास जो फर्स्ट पेज है वो फोर्टी नाइन तक है। उसके बाद आपने जाना है सिक्सटी नाइन पे, ठीक है। हमारे ये हमारे पास सिक्सटी नाइन है, इसको हमने देखना है सेवन के कॉलम में। तो ये हमारे पास जीरो है, one two three four five six and seven, ये क्या बन रहा है, एट फोर थ्री टू। ये आपने नोट कर लेना है, ठीक है, एट फोर थ्री टू आपने नोट करना है इसका, एट फोर और थ्री टू, इसको आपने ऐड करना है किसके अंदर। उसके बाद हमारे पास जो नंबर था वो कौन था, वो फाइव था, ठीक है, zero point six nine seven five था। सेवन आपने वो चेक कर लिया, और फाइव का क्या चेक करना है, आपने डिफरेंस चेक करना है। तो इसका सिक्सटी नाइन के आगे हमने क्या करना है, फाइव का डिफरेंस चेक करना है। तो इसकी इसी लाइन को लेते जाएँ आप आगे, इसमें आपने क्या करना है, फाइव के आगे डिफरेंस, ये फाइव वाला कॉलम है हमारे पास ये वाला, तो कितना डिफरेंस है हमारे पास, तीन का डिफरेंस है। हमारे पास कितना डिफरेंस है, तीन का डिफरेंस आ रहा है। तो हमने क्या करना है, इसके अंदर तीन जो है ऐड कर देना है। हमारे पास क्या बन जाएगा, एट फोर, ये बन जाएगा थ्री फाइव। इसका मतलब क्या हुआ, हमारे पास मेंटिसा क्या आ गया, एट फोर थ्री फाइव आ गया। तो आपने क्या करना है, एट फोर थ्री फाइव यहाँ पे लिख देना है, एट फोर थ्री फाइव। उसके बाद माइनस है, अगेन यहाँ पे अगर आप देखें हमारे पास लाख के अंदर zero point double zero seven five है, तो इसका पॉइंट किस तरफ जाएगा, राइट साइड पे जाएगा, क्योंकि ये पॉइंट आना है सात के बाद, ठीक है। इसका मैं डायरेक्ट बता रहा हूँ। तो कितने स्टेप मूव होगा राइट साइड पे, एक दो और तीन, तीन स्टेप मूव होगा। और हमारे पास जो इसका डायरेक्शन है वो राइट साइड पे है, राइट पे आप नेगेटिव लेते हैं, यानी लाग लेफ्ट पॉजिटिव होता है, राइट पे नेगेटिव होता है, ठीक है। लाग लेफ्ट पॉजिटिव याद रखना है आपने। तो राइट पे नेगेटिव हुआ तो हम क्या लगा देंगे, इसके ऊपर बार लगा देंगे। उसके बाद इसका निकालना है हमने मेंटिसा। मेंटिसा क्या होगा, सेवेंटी फाइव के बाद हमने कोई नंबर नहीं है हमारे पास, तो सेवन फाइव के आगे हमने जीरो देखना है। हमारे पास सेवेंटी फाइव के सामने नंबर कौन सा है, एट सेवन फाइव वन है, तो ये आपने नोट कर लेना है, एट सेवन फाइव वन, ये हमारे पास जो है इसका लाग आ गया। उसके बाद हमारे पास जो है लास्ट है, लास्ट में अगर आप देखें तो हमारे पास इसका पॉइंट कहाँ पे खड़ा है, बिल्कुल लास्ट पे खड़ा है, यानी ट्वेल्व सेवन एट है हमारे पास नंबर, यानी बारह सौ अठहत्तर है, इसका पॉइंट यहाँ पे है। हमने क्या लेके आना है, इसको पीछे लेके आना है इस वन और टू के दरमियान, क्योंकि हमारा जो पॉइंट होता है साइंटिफिक फॉर्म में वो यहाँ पे होता है। तो कितने स्टेप मूव करेंगे, एक दो तीन, तीन स्टेप मूव करेंगे। और लेफ्ट पे मूव किया है तो लेफ्ट पे लाग में क्या होता है, हमारे पास पॉजिटिव होता है, लाग लेफ्ट पॉजिटिव आपने याद रखना है। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, पॉजिटिव का थ्री आ जाएगा। लेकिन हमारे पास पहले माइनस पड़ा है, ये माइनस लगा के आपने क्या लगाना है, यहाँ पे थ्री लगाना है। उसके बाद पॉइंट, उसके बाद इसका है मेंटिसा। मेंटिसा कैसे चेक करना है आपने, बारह के आगे सात देखना है। मेंटिसा आपने कैसे चेक करना है इसका, बारह के आगे सात देखेंगे और सात के आगे आठ का डिफरेंस। तो बारह हमारे पास कहाँ है, फर्स्ट पेज पे होगा बारह, बारह के आगे हम क्या देखेंगे, सात देखेंगे। सात हमारे पास कौन सा है, वन ज़ीरो थ्री एट। तो ये नंबर आपने नोट कर लेना है, वन ज़ीरो थ्री एट आपने यहाँ पे नोट करना है और इसके अंदर हमने डिफरेंस ऐड करना है। तो डिफरेंस किसका देखना है हमने, हमारे पास नंबर था वन टू सेवन एट, तो हमारे पास जो डिफरेंस है वो किसका, एट का है, यानी बारह के आगे हमने किसका डिफरेंस देखना है, एट का, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, एट का डिफरेंस। बारह के आगे आप इस रो को चलाते जाएँ आगे, हमारे पास बारह के आगे एट का डिफरेंस कितना आ रहा है, ये हमारे पास आ रहा है ट्वेंटी एट और ट्वेंटी सेवन। अब यहाँ पे दो नंबर हैं, तो यहाँ पे आपने ख्याल रखना है कि एक ऊपर एक नीचे है। तो आपने कौन सा नंबर चेक किया था, तो हमने बारह के आगे क्या देखा था, हमने पहले सात देखा था, तो सात का नंबर नीचे पड़ा, देखें गौर करें आप, यहाँ पे एक नंबर ऊपर है ये वाले पाँच चार तक और चार से आगे नीचे हैं। तो नंबर हमारे पास कौन सा है, बारह अठहत्तर है, यानी बारह के आगे सात चेक करना है, फिर आठ देखना है। तो हमने बारह के आगे सात क्या देखा, ये हमारे पास ये वाला नंबर आ गया, ये वाला सात एक हज़ार अड़तीस।
और फिर क्या देखना है हमने, आठ देखना है, तो इसके आगे आठ देखें, आठ में हमारे पास दो नंबर हैं, अट्ठाईस और सताईस। चूँकि हमने यहाँ पे नीचे वाला देखा था तो यहाँ पे क्या करेंगे आप नीचे वाला, इसमें सताईस क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। तो हमारे पास इसका डिफरेंस क्या आएगा, सताईस। इसको आप ऐड करेंगे हमारे पास क्या आ जाएगा, ये ऐड करने से फाइव और उसके बाद ये सिक्स बन जाएगा और ये ज़ीरो और वन यानी वन थाउजेंड सिक्स फाइव बन जाएगा। यहाँ पे हमारे पास इसका जो लाग आएगा वो क्या आएगा, three point one zero six five. तो ये हमारे पास सबके जो है लाग आ चुके हैं। अब क्या करना है, इनको हमने सॉल्व करना है। तो हमारे पास क्या आएगा यहाँ पे, ये तो एज it is आ जाएगा zero point zero eight nine nine. अब यहाँ पे हमने जो वन का बार लगाया था ये क्यों लगाया था, क्योंकि हमारे पास इसका जो करेक्टरिस्टिक था वो नेगेटिव था। क्या था, वो नेगेटिव था, और ये वाला मंडीस हमेशा पॉजिटिव होता है, तो हमने इसको वन का बार लगाया था। अब क्या करना है, हमने इन दोनों को अलग अलग करना है। प्लस है उसके बाद माइनस वन है, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, आप लिखना चाहें तो इसको ऐसे लिख सकते हैं माइनस वन प्लस और इसको अलग कर दें, ये बनेगा ज़ीरो पॉइंट एट फोर और थ्री फाइव। ये आ गया हमारे पास, यानी इसका जो बार है वो नेगेटिव में चेंज हो गया, ये पॉजिटिव अलग हो गया। यहाँ भी आपने यही काम करना है, माइनस ब्रैकेट लगा लें, ये हमारे पास नेगेटिव है, आप इसको माइनस में चेंज कर दें, उसके बाद प्लस लिखें zero point eight seven five one आ जाएगा और उसके बाद क्या है minus three point one zero six five. तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे हमारे पास क्या आएगा zero point zero eight nine nine और इसको आप सॉल्व करेंगे हमारे पास क्या आएगा, ये माइनस का आएगा हमारे पास zero point one five six five. इसको आपने सॉल्व करना है कैलकुलेटर के ऊपर, माइनस वन प्लस करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा। जब इसको आप सॉल्व करेंगे हमारे पास क्या होगा, ये इन, इनको आपने माइनस थ्री लिखना है plus zero point eight seven five one लिखेंगे, हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हमारे पास माइनस है, ये भी नेगेटिव होगा, ये हो जाएगा प्लस हमारे पास, ठीक है ठीक है, ये हमारे पास प्लस हो जाएगा। तो प्लस का हमारे पास क्या आ जाएगा, two point one two four nine आ जाएगा। ये आपने कैलकुलेटर पे सॉल्व कर लेना है। उसके बाद हमारे पास ये वाला है तो ये एज it is आ जाएगा minus three point one zero six five. अब क्या करना है, अब आपने सबको जो है कैलकुलेटर पे राइट करना है, इसको माइनस इसको प्लस इसको और माइनस इसको। तो हमारे पास जो इसका फाइनल आंसर आएगा वो क्या आएगा हमारे पास, वो आएगा minus one point zero four eight two आ जाएगा। तो ये हमारे पास इसका फाइनल रिजल्ट आ गया लॉग ऑफ एक्स का। अब क्या करना है, हमने चूँकि जो है एक्स निकालना है तो लॉग को ख़त्म करना है, तो लॉग को ख़त्म करने के लिए हम क्या लेते हैं, एंटी लॉग लेते हैं। बट यहाँ पे हमारे पास जो नंबर है वो नेगेटिव है, ठीक है, यहाँ पे हम इसका डायरेक्ट एंटी लॉग नहीं ले सकते। उसके लिए हमने क्या करना होता है, एक छोटा सा मेथड है, आपने क्या करना है, इसको पॉजिटिव बनाना है। तो आपने यहाँ पे पॉइंट से पहले नंबर देखना है, कौन सा नंबर है, वन है, ठीक है। तो आपने वन से बड़ा एक नंबर जो है यहाँ पे ऐड कर देना है, प्लस टू, वन से बड़ा कौन सा है, टू है, तो प्लस टू कर दें और साथ माइनस टू भी कर दें, क्योंकि हमने इसको कैंसिल भी करना है, क्योंकि हमारे पास ओरिजिनल रकम है वो कौन सी है, सिर्फ ये वाली है। हमने क्या ये खुद से ऐड किया है plus two minus two. Math में जो काम हम खुद से करते हैं उसका रिवर्स भी करते हैं, ठीक है। प्लस किया है तो माइनस भी करेंगे, अगर ज़रब किया है तो तकसीम भी करेंगे, यहाँ पे हमने ऐड किया है तो सब्ट्रैक्ट भी करेंगे। अब इसका फ़ायदा क्या होगा, आपने इसको सॉल्व करना है। इसका फ़ायदा क्या होगा, हमारे पास जो प्लस वाला टू था वो इसके साथ ऐड हो जाएगा, ठीक है। प्लस टू माइनस करेंगे तो हमारे पास ये हमारे पास ये जो है पॉजिटिव में आ जाएगा, क्योंकि मेंटिसा हमारा पॉजिटिव हो जाएगा। और ये हमारे पास जो माइनस टू बचता है ये हमारे पास क्या बच जाएगा, ये बन जाएगा हमारे पास करेक्टरिस्टिक, यानी आप इसको इधर लिख दें और प्लस हमारे पास इसका आंसर पॉजिटिव में आ जाएगा। इसका आंसर क्या आएगा हमारे पास zero point nine five one eight आ जाएगा। ये हमारे पास जो मेंटिसा है ये पॉजिटिव हो गया है इसको टू को ऐड करने के साथ। Minus one point zero four eight two plus two करेंगे हमारे पास ये आंसर आ जाएगा और ये माइनस टू इधर आ जाएगा। अब आप इसको कंबाइन कर दें, ये हमारे पास माइनस टू था, इसको आप टू का बार बना दें, ठीक है, और पॉइंट लगा दें पॉइंट नाइन फाइव वन एट हमारे पास क्या आ गया है, लॉग ऑफ एक्स जो है ये पॉजिटिव फॉर्म में आ गया है, मेंटिसा हमारा पॉजिटिव हो गया है। यहाँ पे हमारे पास मेंटिसा भी नेगेटिव था, करेक्टरिस्टिक भी नेगेटिव था, इसलिए हमने प्लस टू माइनस टू करके इसको पॉजिटिव बनाया। ये तो हमारे पास नेगेटिव है लेकिन ये प्लस प्लस में आ गया है। इसमें हमारे पास जो करेक्टरिस्टिक है ये तो नेगेटिव है लेकिन ये वाला पॉजिटिव आ गया है। अब क्या करना है, हमने इसका एंटी लॉग लेना है दोनों साइड पे, तो क्या लिखेंगे, taking anti log on both side, taking anti log on both sides, ठीक है, taking anti log on both side ये आपने लिखना है, इन दोनों तरफ आपने एंटी लॉग लेना है। तो जब आप दोनों तरफ एंटी लॉग लेंगे हमारे पास जो है लेफ्ट साइड पे जो लॉग है वो लॉग ऑफ एक्स, ये लॉग कैंसिल हो जाएगा, और इस तरफ हमारे पास क्या आ जाएगा, एंटी लॉग आ जाएगा, एंटी लॉग ऑफ टू का बार है, नेगेटिव टू है, point nine five one eight. तो इस तरफ हमारे पास क्या होगा, anti log log cancel, x बच जाएगा जो हमने फाइंड करना था, और इधर क्या करना है, हमने इसका एंटी लॉग लेना है। अब एंटी लॉग कैसे लेना है, आपने पॉइंट के बाद वाला जो नंबर हमारे पास चार मौजूद हैं नाइन फाइव वन एट, इनका आपने एंटी लॉग लेना है। आपने जाना है एंटी लॉग टेबल पे, हमारे पास क्या आएगा, आपका एंटी लॉग टेबल पॉइंट के फॉर्म में मौजूद होगा। आपने देखना है पहले जो दो पेज हैं वो लॉग के हैं और जो अगले दो हैं वो क्या हैं, एंटी लॉग के हैं। ये हमारे पास टेबल ऑफ एंटी लॉग है, इसमें आपके तमाम नंबर क्या होते हैं, पॉइंट के फॉर्म में होते हैं। तो हमने किसको चेक करना है, पॉइंट नाइन फाइव को चेक करना है पहले, और आगे उसको वन में देखना है, फिर उसका एट में डिफरेंस देखना है, ठीक है। तो नाइन फाइव को चेक करते हैं, पॉइंट नाइन फाइव हमारे पास कहाँ पे है, तो हमने क्या करना है, पॉइंट नाइन फाइव के आगे वन देखना है, जीरो वन वन में क्या है हमारे पास एट नाइन थ्री थ्री है, इसको हम नोट कर लेंगे। हमारे पास क्या है एट नाइन थ्री थ्री, ये हमारे पास आ गया एट नाइन थ्री थ्री। अब इसका डिफरेंस देखना है, डिफरेंस हमने कहाँ पे देखना है, हमारे पास नंबर था nine five one eight, one देख लिया हमने, उसके आगे एट का डिफरेंस, तो 95 के आगे क्या देखना है आपने, पॉइंट नाइन फाइव के आगे आपने 8 का डिफरेंस देखना है। ये 1 2 3 4 5 6 7 एंड 8, हमारे पास क्या आ रहा है, ये 17 आ रहा है, ठीक है। ये हमारे पास 17 आ जाएगा। आपने क्या करना है, 17 को इधर ऐड कर देना है, ठीक है, प्लस 17 कर दें। ये हमारे पास क्या बनेगा, इसको ऐड करें, ये हमारे पास बनेगा 8 9 और 5 0, यानी 8 9 50 बन जाएगा। आपने इसको नोट कर लेना है यहाँ पे 8950, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, इसका एंटी लॉग आ जाएगा। अब क्या करना है आपने, एंटी लॉग में जो हमारे पास ये दो नंबर थे, यहाँ पे हमारे पास क्या था, 2 का बार था, पॉइंट नाइन फाइव वन एट था, तो आपने जो है पॉइंट नाइन फाइव और वन एट को तो यूज़ कर लिया, लेकिन इसको आपने अब यूज़ करना है, ठीक है। हमारे पास जो है टू बार पॉइंट नाइन फाइव वन एट का हमारे पास जो एंटी लॉग वो क्या आ गया है, वो आ गया है 8950। अब क्या करना है हमने, इसका ये जो टू बार है ये यूज़ करना है, यानी पॉइंट मूव करना है। पॉइंट हमारे पास यूजुअली कहाँ पे होता है, यहाँ पे होता है। जब हम लाग लेते हैं पॉइंट यहाँ पे रखते हैं, ठीक है, उसी कंसेप्ट का हमने यूज़ करना है। तो हमने इसको यूज़ करते हुए पॉइंट किस तरफ लेके जाना है, एंटी लॉग में क्या होता है, नेगेटिव जो है वो किस तरफ होता है, वो लेफ्ट की तरफ होता है। एंटी लॉग में नेगेटिव लेफ्ट की तरफ होता है, लॉग में जो है लेफ्ट पॉजिटिव होता है। तो ये आपस में मुखालिफ हैं। लॉग में आप याद कर लें, लॉग में लेफ्ट पॉजिटिव, एंटी लॉग में लेफ्ट नेगेटिव। तो आपने क्या करना है, पॉइंट को दो स्टेप पीछे मूव करना है लेफ्ट पे। तो हमारे पास लेफ्ट पे नंबर तो है नहीं, हम क्या करते हैं यहाँ पे सिफरें लगा सकते हैं, ठीक है। तो कितने स्टेप मूव करना है, यहाँ से एक स्टेप और यहाँ से दो स्टेप। हमारे पास पॉइंट कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे हमारे पास जो आंसर है वो क्या आ जाएगा, zero point zero eight nine five zero. तो हमारे पास जो एंटी लॉग का आंसर है वो क्या होगा, यहाँ पे आपने दो ज़ीरो ऐड करनी है, ठीक है। हमारे पास पॉइंट यहाँ पे था, डायरेक्टली आपने इसको दो स्टेप पीछे किया, हमारे पास इसका आंसर क्या आ गया, zero point zero eight nine five zero. या सिंपली आप इसको लिख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट नाइन और फाइव भी आप लिख सकते हैं, क्योंकि हमारे पास जो पॉइंट नंबर ख़त्म होने के बाद, पॉइंट के बाद अगर नंबर ख़त्म हो जाए तो आगे ज़ीरो लगाएं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारे पास क्या है, ये वाला इसका आंसर है। आई होप सो आपको इस पार्ट की समझ आ गई होगी। तो आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे पार्ट नंबर 6 के साथ। सो अगर आपको समझ आ गई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, क्लास फेलोज़ के साथ। Thanks for watching and don't forget to subscribe my channel.